जय हिंद प्यारे साथियों, unique study with Ajay YouTube channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। बिल्कुल रेगुलर की मैराथन अपनी कंटिन्यू रहेगी और आज मैं अपनी मैराथन का दूसरा वीडियो लेके आया हूँ। फिर से मैं एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक लेके आया हूँ यहाँ पर, जो कि हंड्रेड परसेंट आजकल पेपर में ट्रेंडिंग में चल रहा है। ये यदि 2021 वाले और 2020 वाले आप सारी सारी शिफ्टों के पेपर उठा के देखोगे ना, तो इस टॉपिक से हंड्रेड परसेंट हर एक शिफ्ट में एक क्वेश्चन देखने को मिलेगा और ऑलमोस्ट 95 से 90 परसेंट मतलब 99 प्रतिशत स्टूडेंट होते हैं जो इस क्वेश्चन को गलत करके आते हैं। ठीक है, केवल एक प्रतिशत कैंडिडेट होते हैं जो इस क्वेश्चन को ठीक कर पाते हैं और ऑलमोस्ट उनका जेआरएफ हो जाता है। अब देखो यहाँ पर मैं बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक कंप्लीट करवाने वाला हूँ ये, और सबसे स्पेशल बात बता दूं प्यारे साथियों, जो मेरा पेड बैच है ना, उसमें मैं ये सारी चीज़ें पढ़ा चुका हूँ। बहुत सारे लोग कमेंट करके बोलते हैं सर आप मैराथन क्यों नहीं ले रहे, प्लीज़ मैराथन कराओ। देखो कुछ कुछ खुद की भी कंडीशन होती है। मैं पहले पेड बैच का चार्ज बिल्कुल नाम मात्र रखता हूँ, ओनली नौ सौ रुपये मेरे पेड बैच का चार्ज है, केवल नौ सौ रुपये। उसमें मैं ये सारी चीज़ें बिल्कुल डिटेल से पढ़ाता हूँ। इसके अलावा मेरी खुद की नेट के फर्स्ट पेपर की बुक है, तो आप चाहो तो वो भी परचेज कर सकते हो। उसमें भी मैंने बहुत गजब गजब का इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट कंटेंट शामिल किया है। उस बुक का लिंक मैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप चाहो तो परचेज कर सकते हो। बहुत बेस्ट बुक है। के वी एस मदान का, मतलब एक बार मेरी वाली बुक को पढ़ लोगे ना, के वी एस मदान को भूल जाओगे, रियलिटी है, मैं गारंटी के साथ कह रहा हूँ मैं, क्योंकि उससे तो एडवांस में कंटेंट है, बिल्कुल 2020-21 पेपर लेवल के बेसिस पर कंटेंट है, और लैंग्वेज मैंने इतनी इजी लैंग्वेज डाली है कि हर कोई समझ जाएगा, किसी को समझने में दिक्कत नहीं आएगी। एक सीक्वेंस मैंने बहुत गजब तरीके से लगाई है, जहां जो चाहिए बिल्कुल उसी सीक्वेंस में मैंने सारी चीज़ें की हैं। अब देखो ये दो टॉपिक हैं, एक तो है स्किनर और क्राउड का सिद्धांत, और दूसरा है अपना जो ये है ना जीन पियाजे का। तो स्किन क्राउड और जीन पियाजे का, इनका ऑलमोस्ट जो टीचर के लिए टेट के एग्जाम होते हैं, जैसे रीट का हो गया या टेट का हो गया, जो ऐसे एग्जाम होते हैं, सी टेट का हो गया, उनमें आते थे ये क्वेश्चन पहले, लेकिन आजकल नेट में आने लग गए। अब पता नहीं क्यों खोपड़ी खिसक गई, सिलेबस में है नहीं लेकिन फिर भी क्वेश्चन दे देते हैं। स्किनर और क्राउड की ने अभिकर्मित अनुदेशन की निम्न विधियां बताई। स्किनर और क्राउड ने अभिकर्मित अनुदेशन की टोटल तीन विधियां बताई थी, जिसमें पहली है रेखीय या बाह्य अभिक्रम, दूसरी है शाखीय या आंतरिक अभिक्रम या श्रृंखलित अभिक्रम, और तीसरा है अवरोही अभिक्रम या अभिक्रमिक अधिगम। ठीक है, तो ये तीनों आपको पता होना चाहिए कि स्किनर और क्राउड ने अभिकर्मित अनुदेशन की टोटल तीन विधियां बताई थी, जिसमें पहली है रेखीय या बाह्य अभिक्रम, दूसरा है शाखीय या आंतरिक अभिक्रम जिसको हम श्रृंखलित अभिक्रम कहते हैं, और तीसरा है अवरोही अभिक्रम या अभिक्रमिक अधिगम। ये तीनों आपको बिल्कुल अच्छे से पता होना चाहिए।
अब हम एक एक करके पढ़ते हैं सभी को। सबसे पहले मैं कवर करता हूँ रेखीय या बाह्य अभिक्रम को। इस अभिक्रम में क्रमवार या सीधी रेखा जैसी व्यवस्था होती है। यह प्रक्रिया उस समय तक चलती है जब तक कि छात्र को लक्ष्य की प्राप्ति न हो जाए, अर्थात यह प्रक्रिया छात्र के सीखने तक चलती है। इसमें प्रश्न उत्तर की विधि का पालन किया जाता है एवं प्रश्न उत्तर की प्रक्रिया द्वारा छात्र नया अनुभव प्राप्त करता है। इसमें विद्यार्थी स्वयं प्रतिक्रिया देता है। अब देखो क्या है सिस्टम, मैं दोबारा से बताता हूँ मैं इसको। देखो, रेखीय या बाह्य अभिक्रम, इस अभिक्रम में क्रमवार या सीधी रेखा जैसी व्यवस्था होती है। नाम से पता चल रहा है रेखीय, तो इसमें एक सीधी रेखा जैसी व्यवस्था होती है। <coughs> कैसी होती है? एक सीधी रेखा की जैसी व्यवस्था होती है। इस प्रक्रिया, यह प्रक्रिया उस समय तक चलती है जब तक कि छात्र का लक्ष्य की प्राप्ति ना हो जाए। जो रेखीय या फिर बाह्य अभिक्रम है ना, वो एक रेखा की जैसी व्यवस्था वाला होता है और ये प्रोसेस तब तक चलती है जब तक कि छात्र को उसका जो मेन टारगेट है वो ना मिल जाए। यह प्रक्रिया छात्र के सीखने तक चलती है। और जो रेखीय या बाह्य अभिक्रम की प्रक्रिया ना, ये छात्र के सीखने तक चलती है। मतलब जब तक छात्र को कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं हो जाए, जब तक छात्र को सारी चीज़ें समझ में नहीं आ जाए, तब तक ये प्रक्रिया चलती रहती है। इसमें प्रश्न उत्तर विधि का पालन किया जाता है। जो रेखीय या बाह्य अभिक्रमिक विधि है, इसमें प्रश्न उत्तर विधि का पालन किया जाता है। टीचर स्टूडेंट से क्वेश्चन पुटअप करता है, स्टूडेंट क्वेश्चन टीचर को आंसर देता है, या स्टूडेंट टीचर से क्वेश्चन पुटअप करता है और टीचर स्टूडेंट के क्वेश्चन का आंसर देता है। यह प्रश्न उत्तर की क्रिया द्वारा छात्र नया अनुभव प्राप्त करता है। और इसमें जो प्रश्न, जो क्वेश्चन आंसर की जो प्रोसेस चलती है, इसके माध्यम से जो स्टूडेंट है वो एक नया एक्सपीरियंस अचीव करता है, एक नया एक्सपीरियंस मिलता है उसको। अब जैसे मैं यहाँ पर आपसे क्वेश्चन पुटअप करूँ या आप मेरे से क्वेश्चन पुटअप करो, यदि मैं आपसे क्वेश्चन पुटअप करूँगा और मैंने कोई नया क्वेश्चन पुटअप कर लिया, आपसे कोई नया क्वेश्चन पूछ लिया जो आपको नहीं आता है, उसका आंसर आपको नहीं आता है, उसका आंसर आपने अभी तक कभी सुना नहीं, उस क्वेश्चन को आपने अभी तक कभी सुना नहीं, तो आपको क्या मिलेगा? एक नया एक्सपीरियंस मिलेगा, आपको कुछ नया सीखने को मिलेगा। आप मेरे से कुछ ऐसा क्वेश्चन पूछ लिए कि वो मेरे को नहीं आता है, मैंने कभी लाइफ में नहीं सुना हो उसके बारे में, तो फिर वो मेरे को एक नया एक्सपीरियंस मिलेगा, ठीक है। तो जो क्वेश्चन आंसर की जो प्रक्रिया है ना, वो एक नया तो एक्सपीरियंस देती है, साथ ही साथ वो हमें क्या देती है, एक नया ज्ञान देती है। एक्सपीरियंस इस तरीके से भी देती है। सपोज that आपने मेरे से क्वेश्चन पूछा, मैंने उस क्वेश्चन का आपको आंसर किस तरीके से बताया, किस तरीके से बताया, या फिर मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा, आपने उस क्वेश्चन का आंसर किस तरीके से बताया, ये सारी चीज़ें एक्सपीरियंस बेस्ड पर होती हैं। इसमें शिक्षार्थी स्वयं प्रतिक्रिया देता है और इसमें जो स्टूडेंट होता है वो ऑलवेज फीडबैक देता है। तो ध्यान रखना, ये जो रेखीय या बाह्य अभिक्रम विधि होती है ना, इसमें मेनली सबसे ज़्यादा डिपेंड करता है कि टीचर क्वेश्चन पुटअप करता है और जो स्टूडेंट है वो उसका आंसर देता है, स्टूडेंट है जो फीडबैक देता है।
शाखीय या आंतरिक अभिक्रम या श्रृंखलित अभिक्रम, इसमें विद्यार्थी की कमजोरी, त्रुटि एवं कठिनाई को ध्यान में रखते हुए अभिक्रम अनुदेशन की क्रिया विभिन्न पद सोपानों में पूरी होती है। इसमें शिक्षार्थी एक पद को पूरा कर लेने पर दूसरे पद की ओर बढ़ता है। अब देखो इसमें देखो, इसमें सबसे पहले तो इसका नाम है तीन, शाखीय, आंतरिक है और श्रृंखलित है। तीन नाम हो गए, श्रृंखलित, आंतरिक और शाखीय। इसमें विद्यार्थी की कमजोरी, त्रुटि एवं कठिनाई को ध्यान में रखते हुए अभिक्रम अनुदेशन की क्रिया विभिन्न पद सोपानों में पूरी होती है। इसमें क्या होता है, विद्यार्थी की कमजोरियों को, विद्यार्थियों की गलतियों की कहाँ कहाँ स्टूडेंट मिस्टेक करता है, स्टूडेंट के सामने कौन कौन सी प्रॉब्लम्स आ रही है, उन सभी को ध्यान में रखा जाता है। और फिर उसके बाद में क्या किया जाता है, उसको स्टूडेंट के सामने जो प्रॉब्लम्स आ रही हैं, स्टूडेंट के सामने जो कमजोरियाँ स्टूडेंट की, उन सभी को सोल्व किया जाता है। विभिन्न पद सोपानों में पूरी होती है। और जो शाखीय या आंतरिक अभिक्रम या फिर श्रृंखलित अभिक्रम की जो प्रोसेस है वो किसी <clears throat> एक सोपान में पूरी नहीं होती है, बहुत सारे मल्टीपल सोपान में कंप्लीट होती है। इसमें शिक्षार्थी एक पद को पूरा कर लेने पर दूसरे पद की ओर बढ़ता है और इसमें जो शिक्षार्थी होता है वो एक पद को पूरा करने के बाद ही दूसरे पद की ओर आगे बढ़ता है। उसके बाद होता है अवरोही अभिक्रम या अभिक्रमित अधिगम। इसमें विषय सामग्री को छोटे-छोटे भागों में प्रस्तुत किया जाता है। जो अवरोही अभिक्रम होता है, जिसको हम अभिक्रमित अधिगम बोलते हैं, इसमें जो कंटेंट होता है, इसमें जो विषय सामग्री होती है उसको छोटे-छोटे पार्ट्स में डिवाइड कर लिया जाता है। प्रदर्शन, अनुक्रिया और अनुबोध जैसी विधियों का प्रयोग किया जाता है। सबसे पहले क्या होता है इसमें, देखो अवरोही, अवरोही का मतलब होता है घटता क्रम। मैं याद करने का तरीका बता देता हूँ। अवरोही, अवरोही का मतलब होता है घटता क्रम या अभिक्रमित, अभिक्रमित का मतलब होता है पास पास में आना। ज्योग्राफी में देखो दो प्रक्रिया चलती हैं, एक चलती है अपसरण की प्रक्रिया, एक चलती है अभिसरण की प्रक्रिया। अभिसरण में क्या होती है, दो प्लेटें एक दूसरे के पास पास में आती हैं और अभि अपसरण में क्या होती हैं, दो प्लेटें एक दूसरे से दूर जाती हैं। अवरोही में क्या होता है, ऊपर से नीचे की ओर आते हैं और आरोही में क्या होता है, नीचे से ऊपर की ओर जाते हैं। अब मैं यहाँ पर आपको याद करने का तरीका बताता हूँ। ये कोई बहुत बड़ा टॉपिक है, इसमें हम नीचे की ओर आ रहे हैं, नीचे की ओर आ रहे हैं मतलब इसके छोटे-छोटे भागों की ओर आते जा रहे हैं हम, ठीक है। पहले बहुत बड़ा सब्जेक्ट था, उसको छोटे भाग, फिर उसका छोटे भाग, फिर उससे छोटा भाग, उससे छोटा भाग, तो क्या होता जा रहा है, घटता क्रम होता जा रहा है। पहले ऊपर ही ऊपर बड़ा था, फिर उससे छोटा हुआ, फिर उससे छोटा हुआ, फिर उससे छोटा हुआ, फिर उससे छोटा हुआ, फिर सबसे छोटा हो गया। तो ये क्या हो गया, घटता क्रम हो गया, ये अवरोही क्रम हो गया। अभिक्रमित में क्या हुआ, दो प्लेटें आपस में पास पास में आती हैं। सपोज that ये दो हाथ है मेरे, ये दोनों एक दूसरे के पास में आ रहे हैं, तो इन दोनों के बीच का जो एरिया ना, इसमें जो भी पदार्थ है, जो भी वस्तु है, वो क्या होगी, बहुत सारे छोटे छोटे टुकड़ों में डिवाइड हो जाएगी। सपोज that ये एक विक्स की डिब्बी है, मैं इसको दोनों तरफ से ऐसे दबाता हूँ, यदि मैं बहुत प्रेशर के साथ दबाऊंगा तो ये बहुत सारे सब पार्ट्स में डिवाइड हो जाएगी, बहुत सारे छोटे छोटे भागों में टूट जाएगी, टूटेगी तो वो क्या हो गया, पूर्ण से छोटे-छोटे अंश की ओर आ गए हम, हम कंप्लीट से अंश की ओर आ गए, ठीक है ना। अवरोही विधि का प्रयोग किया जाता है। अवरोही अभिक्रम में जटिल व्यवहार समूह विश्लेषण एवं पुनर्निर्माण के लिए पुनर्बलन जैसे सिद्धांतों का प्रयोग किया जाता है। जो अवरोही अभिक्रम है इसमें जटिल व्यवहार समूह विश्लेषण एवं पुनर्निर्माण के लिए पुनर्बलन जैसे सिद्धांतों का प्रयोग किया जाता है। अब देखो जो अभिक्रमित अधिगम है इसके कुछ सोपान हैं, ये आपको पता होना चाहिए। जैसे प्रकरण का चयन करना, फिर उस, उसके बाद उद्देश्यों का निर्धारण करना, फिर विषय वस्तु का विश्लेषण करना, फिर अनुदेशन के क्रम का निर्धारण करना, फिर मापदंड परीक्षा का निर्माण करना, फिर अनुदेश के प्रारूप का निर्धारित करना, फिर अभिक्रमित अनुदेशन के सोपान को लिखना, सोपानों की जांच करना और मूल्यांकन करना। ठीक है, तो ये क्या है, इसके सोपान है अभिक्रमित अनुदेशन के। तो ये आपको पता होनी चाहिए नो के नो, और स्टेप बाय स्टेप पता होना चाहिए कि सबसे पहले हम प्रकरण का चयन करते हैं, फिर उसके बाद हम उद्देश्यों को निर्धारित करते हैं, फिर उसके बाद हम विषय वस्तु का विश्लेषण करते हैं, फिर अनुदेशन के क्रम को निर्धारित करते हैं, फिर मापदंड परीक्षा का निर्माण करते हैं, फिर अनुदेश के, अनुदेशन के प्रारूप का निर्धारण करते हैं, फिर अभिक्रमित अनुदेशन के सोपान को लिखते हैं, फिर सोपानों की जांच करते हैं और फिर लास्ट में हम मूल्यांकन एवोल्यूशन करते हैं। तो ये एक सिस्टमेटिक वे है जो आपको पता होना चाहिए। अब उसके बाद आता है व्यक्तिगत विभिन्नताएं। व्यक्तिगत विभिन्नता व्यक्ति विशेष की विभिन्नता को बताता है। जो व्यक्तिगत विभिन्नता है वो क्या बताता है, व्यक्ति विशेष की विभिन्नता को बताता है। जैसे आपका दिमाग मेरा दिमाग किसी भी हाल में समान नहीं हो सकता। इस दुनिया में यदि तीन या दो जुड़वा भाई भी है ना, उनका चेहरा एक जैसा हो सकता है, वो देखने में एक जैसे हो सकते हैं, लेकिन वो कंप्लीटली एक समान नहीं हो सकते। क्यों? क्योंकि उनके बीच में व्यक्तिगत विभिन्नता है। एक आदमी को दूसरी आदमी से अलग करने वाले कुछ ऐसे फैक्टर हैं जो एक आदमी को दूसरे आदमी से अलग दिखा रहे हैं। इसको बोलते हैं व्यक्तिगत विभिन्नता। जैसे आप दो भाई बहन हो, दोनों में बहुत सारे अंतर होंगे। आपका नाक भी अलग होगा, आंख भी अलग होंगे, कान भी अलग होंगे, बाल भी अलग होंगे, सोचने का तरीका भी अलग होगा, समझने का तरीका भी अलग होगा। Everything is different between you and your sister या ब्रदर। आपने चिंकी मिंकी के बारे में देखा होगा, दो जुड़वा बहनें हैं चिंकी मिंकी, यूट्यूब पर सर्च करना, दोनों बिल्कुल सेम दिखती हैं, दोनों सेम बोलने की कोशिश करती हैं, बिल्कुल सेम बोलती हैं। जब दोनों एक साथ बोलती हैं ना तो ऐसा लगता है कि कोई एक ही बोल रही है, दोनों नहीं बोल रही हैं, बिल्कुल कॉपी पूरी तैयारी के साथ होती है, लेकिन फिर भी उनमें कुछ ना कुछ तो डिफरेंस है ही। ठीक है, वो रिप्रेजेंट कर रही है हमें, वो वहां पर आके दिखा रही है, एक्टिंग कर रही है एक दूसरे से समान होने की, लेकिन यदि रियलिटी में देखी जाए तो दोनों में बहुत बड़े अंतर हैं। तो इसको बोलते हैं व्यक्तिगत विभिन्नता।
कि प्रत्येक व्यक्ति प्रत्येक आधार पर प्रत्येक व्यक्ति से भिन्न होता है, चाहे फिर वो जुड़वाई क्यों ना हो। अब जो व्यक्तिगत विभिन्नता है उसके बहुत सारे आधार है, जैसे वंशानुक्रम। अब वंशानुक्रम क्या होता है? देखो कुछ अंतर होते हैं जो वंश से चले आते हैं, ठीक है। जैसे पैदा हुआ, पैदा होते ही दो भाई बहन पैदा हुए, दोनों में अंतर हो गए। एक भाई पैदा होते ही बिल्कुल हंस रहा है, हंसता हुआ चेहरा सा आ रहा है। एक भाई पैदा हुआ, पैदा होता है भाई सूमरा दास है, बोल नहीं रहा, हंस नहीं रहा, रो रहा है, रो रहा है। कई बच्चे नहीं होते छोटे छोटे, पूरे दिन भर रोने का काम करते हैं। उनको आप हाई भी बोलोगे रोने लग जाएँगे, आप उनको थोड़ी सी छेड़खानी करोगे रोने लग जाएँगे, माइंड खराब हो जाता है, यार ये पूरे दिन भर रोता रहता है। कुछ इतने प्यारे होते हैं, मतलब आप उनकी साइड देखोगे वो हंसने लग जाएँगे खुद ही, आप उनको बोलोगे हंसने लग जाएँगे, छोटे से, मतलब गोदी में लेने का मन करता है, फिर उनको खिलाने का मन करता है, खुद माइंड फ्रेश हो जाता है उनके पास जाते हैं तो। वो क्या है, एक व्यक्तिगत विभिन्नता है, बल्कि दोनों हैं सेम भाई भाई नहीं, लेकिन वंशक्रम के आधार पर वो जन्म ले रहे हैं तभी से दोनों में अंतर आ रहा है। पर्यावरण, पर्यावरण का बहुत इफेक्ट पड़ता है। आपका एनवायरनमेंट अलग है, मेरा एनवायरनमेंट अलग है, मेरे कल्चर में कुछ और होता है, आपके कल्चर में कुछ और होता है। स्वास्थ्य, स्वास्थ्य को लेकर भी विभिन्नताएं होती है। हो सकता है मैं बीमार हूँ, हो सकता है आप स्वस्थ हो, हो सकता है यहाँ पर किसी को लूज मोशन हो रहा हो, हो सकता है किसी को बुखार हो रहा हो, किसी को पेट दर्द हो रहा हो, किसी को सिर दर्द हो रहा हो, किसी की आँखों में दर्द हो रहा हो, किसी की एक आँख में दर्द हो रहा हो जिसकी वजह से वो एक आँख बंद करके चल रहा हो, किसी के दांत में कीड़ा चल रहा हो, किसी के क्या हो रहा हो, किसी के क्या हो रहा हो। स्वास्थ्य के आधार पर विभिन्नताएँ हो गई। आयु में वृद्धि, और ध्यान रहे स्वास्थ्य के आधार पर यह भी ध्यान रखना भाई, ये तो मैं बीमारी काउंट करवाया हूँ, आप शरीर के अंगों में भी देखोगे ना, आपका ब्लड ग्रुप अलग है, मेरा ब्लड ग्रुप अलग है, अलग है, किसी और का ब्लड ग्रुप अलग है, मेरा प्लाज्मा अलग है, आपका प्लाज्मा अलग है, किसी और का प्लाज्मा अलग है, मेरा आईक्यू लेवल अलग है, आपका अलग है, किसी और का अलग है, किसी और का अलग है। ये क्या है? स्वास्थ्य से रिलेटेड डिफरेंस है। आप में खून की मात्रा कम हो, मेरे में ज़्यादा हो, मेरे में कम हो, आप में ज़्यादा हो, आप बिल्कुल रेड दिखते हो कल, खून की ज़्यादा मात्रा की वजह से। किसी में कोलेस्ट्रॉल की मात्रा ज़्यादा है, वो तुरंत गुस्से वाला हो। कुछ लोग फुल एनर्जी वाले होते हैं, उनको कभी बोलो तुरंत खड़े हो जाते हैं, हाँ बोल भाई क्या काम करना है। कुछ आलसी होते हैं, अरे यार तू ही जाके आ जाता, वो इतने आलसी होते हैं, वो उनका या तो दाव नहीं चलता, वरना वो ऐसा कर ले यार खाना तू खा ले यार, हो जाए तो अच्छा काम रहे। इतने भी आलसी होते हैं इस दुनिया में, ठीक है। आयु एवं बुद्धि दोनों में डिफरेंस होता है, एज में सदा अंतर, सभी समान एज के नहीं होते ना इस दुनिया में भाई। सेकंड से काउंट करोगे ना आप, यदि सेकंड वाइज टाइम काउंट करोगे तो इस दुनिया में कोई भी सेम एज का नहीं है। आपको मैं बता दूँ, एक मिनट में लगभग चार बच्चे पैदा होते हैं, चार नए बच्चे पैदा होते हैं। चार नए का मतलब नए बच्चे पैदा हो रहे हैं चार एक मिनट में।
ठीक है, बुद्धि बुद्धि अलग है सभी की, मेरी बुद्धि अलग, आपकी बुद्धि अलग, किसी और की बुद्धि अलग। शिक्षा एवं आर्थिक स्तर, इकोनॉमी लेवल सभी का अलग अलग होता है, एजुकेशन सभी की अलग अलग होती है। जाति, राष्ट्र, प्रजाति, राष्ट्र, ये सभी के अलग अलग होता है। आपकी जाति अलग, मेरी जाति अलग, आपका राष्ट्र अलग, मेरा राष्ट्र अलग। हो सकता है भारत के हम, हमारा तो एक ही होगा, लेकिन अमेरिका से कंपेयर करें अलग हो गया, पाकिस्तान से कंपेयर करें अलग हो गया, बांग्लादेश से कंपेयर करें अलग हो गया, श्रीलंका से कंपेयर करें अलग हो गया। प्रजाति, जाति, ये सभी अलग अलग हैं। लिंग भेद के आधार पर तीन, कुछ महिलाएँ हैं, कुछ पुरुष हैं, कुछ ट्रांसजेंडर हैं। पृष्ठभूमि के आधार पर व्यक्तिगत भिन्न भिन्नताएं, आपका बैकग्राउंड कैसा है उसके बेसिस पर। देखो बैकग्राउंड भी बहुत सारे फैक्टरों पर डिपेंड करता है। एक तो बैकग्राउंड इकोनॉमी लेवल पर होता है, रईस खानदान में पैदा हो रहे हैं, पैदा होते हैं बीएमडब्ल्यू में घूम रहे हैं, मतलब इतने इतने शौक पूरे किए जा रहे हैं, वो कभी दिक्कत नहीं आ रही लाइफ में कि यार रुपये भी कोई चीज़ होती है। वो सोचता है पाँच रुपए के मिलते हैं पचास हज़ार रुपये, सोच रहा है वो लाइफ में ये सोचते हैं कि यार बीएमडब्ल्यू के अलावा कोई गाड़ी नहीं होती, बीएमडब्ल्यू क्या गाड़ी है। ऐसी भी फैमिली है, कुछ अपनी जैसी नॉर्मल फैमिली भी हैं जहाँ पर सारी चीज़ें नॉर्मल होती हैं, बहुत सुविधाएँ नहीं मिलती तो बहुत कमी भी नहीं रहती। और कुछ ऐसी भी फैमिलियाँ होती हैं जिनको बेचारे को खाना भी नहीं मिलता। वो बैकग्राउंड पर डिपेंड करता है। भाई मैं एक बात बोलता हूँ बैकग्राउंड को लेकर, हम मुकेश अंबानी के क्यों नहीं पैदा हुए? वो भी एक व्यक्तिगत विभिन्नताएं होगी ना भाई। वो दो, दो क्यों पैदा हुए उनके जो पैदा होने के साथ में ही अरबपति खरबपति बन रहे हैं, उनको लाइफ में रुपए को लेकर कोई टेंशन नहीं लेने ज़िंदगी में। एक रोड पर पैदा हो रहे हैं जो भीख मांगने का काम करते हैं, झुग्गी झोपड़ियों में सोते हैं, वहाँ पर जो बच्चा पैदा हो रहा है उसने ऐसा क्या किया लाइफ में कि वो केवल पूरी ज़िंदगी भर जिस दिन पैदा हो रहा है उस दिन से वो भूखा है, एक भूखे परिवार में पैदा हो रहा है जहाँ पर उसको कुछ खाने को नहीं मिलता। ये क्या है? ये पृष्ठभूमि के आधार पर विभिन्नता है। ठीक है, और भी पृष्ठभूमि डिपेंड करती है, जैसे आपके कल्चर, आपका कल्चर, आपकी फैमिली का कल्चर, मेरी फैमिली, मेरा कल्चर, ये सारी चीज़ें डिपेंड करती हैं पृष्ठभूमि में। परिपक्वता, प्रत्येक व्यक्ति की आयु के आधार पर परिपक्वता बढ़ती जाती है, लेकिन इसमें भी व्यक्तिगत विभिन्नताएं पाती है। मैच्योरिटी, भाई एज बढ़ती जाती है, मैच्योरिटी आती जाती है, लेकिन कुछ में बहुत ज़्यादा बहुत जल्दी आ जाती है, कुछ में बहुत कम बहुत लेट आती है। मैच्योरिटी अलग-अलग तरीके से होता है। कुछ छोटे-छोटे बच्चे बहुत ज्ञान की बातें करते हैं, कुछ बड़े-बड़े भी पागलों वाली बात करते हैं। ठीक है, स्वभाव, किसी का बहुत प्यारा स्वभाव होता है, दिल को टच करने वाला, मन करता है काश ये मेरा लाइफ पार्टनर बन जाए। कुछ का स्वभाव ऐसा होता है, अरे यार तू इंसान है घोड़ा लाठी यार, तू सदाई गुस्से में, तू सदाई लड़ने के लिए तैयार रहता है, काश तेरे जैसा तो मेरा लाइफ पार्टनर आए नहीं, कंवारा रह जाऊँ अच्छा रहेगा। स्वभाव है।
व्यक्तिगत विभिन्नताओं को जानने के बहुत सारे मेथड्स हैं, उनके बारे में बताता हूँ। जैसे बुद्धि परीक्षण है, बुद्धि के आधार पर व्यक्तिगत विभिन्नताओं को जानने की कोशिश किया जा रहा है। उपलब्धि परीक्षण है, आपने क्या-क्या हासिल किया है, आप क्या-क्या सीख सकते हो, आप क्या-क्या हासिल कर सकते हो, उसके आधार पर डिफरेंस है। अभियोग्यता परीक्षण है, निदानात्मक परीक्षण है। निदानात्मक का मतलब होता है कारण ढूंढना। कुछ लोग होते हैं प्रॉब्लम चल रही है उनके साथ, कोई एक्शन नहीं ले रहे, चलने दे भाई, होगा जो देखा जाएगा। कुछ लोग होते हैं थोड़ा सा कुछ हुआ तुरंत ढूंढते हैं कि भाई क्यों हो रहा है ये, इसके पीछे किसका हाथ है। अभिवर्ती परीक्षण, व्यक्तिगत परीक्षण और अभिरुचि परीक्षण, ये कुछ मेथड्स हैं जिनके द्वारा हम व्यक्तिगत विभिन्नताओं को चेक कर सकते हैं। उसके बाद आता है जीन पियाजे का संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत। जीन पियाजे एक स्विट्जरलैंड के मनोवैज्ञानिक हैं। इनका जन्म अठारह सौ छियासी में हुआ था। जीन पियाजे के सिद्धांत को विकासात्मक सिद्धांत या अवस्था का सिद्धांत भी कहते हैं। जो जीन पियाजे की जो थ्योरी है, जीन पियाजे का जो सिद्धांत है, उसको विकासात्मक सिद्धांत भी कहते हैं और उसको अवस्था का सिद्धांत भी कहते हैं। जीन पियाजे का मानना है कि जैसे जैसे बच्चों में जैविक परिपक्वता आती है, वैसे वैसे वह वस्तुओं के बारे में अपने दिमाग में कॉन्सेप्ट बना लेते हैं। व्यक्तिगत विभिन्नताओं के आधार जैसे अनुकूलन है, वातावरण के अनुसार अपने आप को बदलना अनुकूलन है। इन्वायरमेंट के अकॉर्डिंग आप अपने आप को चेंज कर रहे हो तो वो क्या है, आप अनुकूल हो रहे हो। किसके? इन्वायरमेंट के अनुकूल हो रहे हो। कुछ लड़के नहीं होते, लड़कियों के अनुकूल हो जाते हैं, जैसे गर्लफ्रेंड है बिल्कुल वैसे हो जाते हैं। कुछ लड़कियां लड़कों के अनुकूल हो जाती है, जैसे बॉयफ्रेंड में खासियत है वैसे उनमें हो जाती है। आत्मसातकरण, अब देखो अनुकूलन की दो विधियां हैं, पहला है आत्मसातकरण, दूसरा है समायोजन। आत्मसातकरण पूर्व ज्ञान को नए ज्ञान से के साथ जोड़ना आत्मसातकरण होता है। आत्म सातकरण क्या होता है कि आपके पहले के ज्ञान को आपके नए ज्ञान के साथ जोड़ना। यदि पहले वाले ज्ञान को नए वाले ज्ञान के साथ जोड़ते हैं तो उसको हम आत्मसातकरण कहते हैं। समायोजन, पूर्व ज्ञान में परिवर्तन करके वातावरण के साथ तालमेल बैठाना। आपके जो पहले का ज्ञान था उसको वातावरण के साथ, पहले के जो ज्ञान था उसमें परिवर्तन को वातावरण के साथ तालमेल बैठाना, आपके पहले के ज्ञान को। जैसे कुछ लोग नहीं होते हैं, आप जैसे दादाजी हैं, उनकी पहले वाली सोच है, उनका पहले वाला विचार है, हम खुद कह देते हैं दादाजी अब वो आपके वाला टाइम नहीं है, अब टाइम बदल चुका है, अब मॉडर्न हो चुके हैं लोग, अब लड़कियां छोटे छोटे कपड़े पहनने लग गई, अब लड़के one one side hair style करवाने लग गए, बालों को कलरफुल करवाने लग गए। दादाजी अब पहले वाला टाइम नहीं है, अब टाइम बदल चुका है। दादाजी खुद कहते हैं अरे यार हमारा टाइम था, एक आज का टाइम है, आज लड़कियां इतने इतने कपड़े पहन के डोल रही हैं, लड़के पागलों की तरह हजार हजार कलर करवा रहे हैं, कानों में कुड़की पहन रहे हैं, बाल बढ़ा रहे हैं। वो क्या है? वो समायोजन है, तालमेल बैठाओ भाई। आपका जो पहले का ज्ञान है उसके को प्रेजेंट के साथ क्या करो, मिलाओ, तालमेल करो, बैठाओ, समायोजन करो।
उसके बाद आता है साम्य धारण या संतुलन। इसके द्वारा बच्चा आत्मसातकरण और समायोजन की प्रक्रिया के बीच संतुलन बनाता है। जो साम्य धारण है, जो संतुलन है, इसमें क्या होता है, आत्मसातकरण और समायोजन, इन दोनों के बीच में बैलेंस बनाया जाता है। स्कीमस, किसी काम को करने के अलग-अलग तरीके होते हैं। उदाहरण, बच्चे को भूख लगने पर वह रोता है क्योंकि उसे पता है रोने से खाना मिलेगा। कितना गजब का आइडिया है, इसको बोलते हैं स्कीमस। स्कीमस का मतलब होता है हर काम को करने के अलग-अलग तरीके हैं। आपको पता है कि यदि मैं रूस जाऊंगा तो मेरे पापा जो चाहेंगे वो दिला देंगे, आप रूस के बैठ जाओगे। आपको पता है कि यदि मैं रूसा ना, पीछे से दो झापट टिकेंगे, जिंदगी में नहीं रूसोगे आप। कई लोगों को रूसने की आदत नहीं पड़ जाती, छोटी सी बात कर मुंह फुला के बैठ जाते हैं। क्यों? क्योंकि उनको हैबिट पड़ी हुई है, जैसे मुंह फुला के बैठते हैं उनको उनकी सारी जरूरतें पूरी हो जाती हैं। हम ऐसी फैमिली से हैं, यदि हम रूस गए, रियलिटी है, मैं ऐसी फैमिली से हूँ, यदि मैं किसी भी टॉपिक को लेकर, किसी भी बात को लेकर रूस गया ना भाई, वो जिंदगी में नहीं मिलेगी, साथ में दो चार पांच और मिल जाएंगे। फिर वो ये नहीं देखेंगे कि कितनी एज है, कि इतना बड़ा हो गया है, मास्टर है, पढ़ा रहा है, नहीं, फिर तो बस झापट टिकेंगे। रूसता है बुढ़ापा मार, बचपन में भी नहीं रूस, कभी याद नहीं है कभी रूसा है। और यदि कभी रूस भी लिया ना बाई मिस्टेक, तो वो चीज़ तो जिंदगी में नहीं मिली। वो इतनी सी सपोज that कोई खाने का सामान इतना रखा हुआ है और रूस गया, नहीं मैं तो इतना नहीं इतना खाऊंगा, ठीक है, दो मिनट में वो भी गायब, अब रूसा रहे तू, ज़्यादा नाटक करते दो झापट। अगली बार बिल्कुल भी नहीं रूसना, क्योंकि पता है कि यदि रूसा तो दो झापट मिलेंगे, प्लस में जो है वो भी चला जाएगा। तो जो मिल रहा है उसको खा लो और दो झापट से बच लो। स्कीमा, शरीर के द्वारा ही की जाने वाली क्रियाओं जो दिमाग से जुड़ी होती हैं, शरीर से की जाने वाली क्रिया जो दिमाग से जुड़ी होती है उसको बोलते हैं स्कीमा। छोटा बच्चा आइसक्रीम खाता है, दिमाग से जुड़ी हुई है, आइसक्रीम को खा रहा है, ठीक है, पानी को पी रहा है, चाय को फूंक दे के, गर्म चीज़ को, छोटा बच्चा नहीं होता, उसको नहीं पता होता है स्टार्ट में, लेकिन वो एक बार पता चल जाता है यार ये गर्म है, फिर मम्मा फूंक दे फिर खाऊंगा मैं, तो मम्मा से ठंडा करवाता है फिर खाता है, ठीक है, वो क्या है, स्कीमा है। पियाजे ने संज्ञानात्मक विकास की टोटल चार अवस्थाएं बताई। पहला संवेदी या पेशी अवस्था, यह अवस्था जीरो से दो साल के बच्चों के लिए होती है। इस अवस्था में बच्चा अपने ज्ञानेंद्रियों के माध्यम से सीखता है। इस अवस्था में वस्तु स्थायी, वस्तु स्थायित्व का गुण आ जाता है। यदि बच्चा अपने दिमाग में वस्तुओं को छाप बनाना शुरू कर देता है, जिससे वह वस्तु, वह छिपी हुई वस्तु को भी ढूंढ लेता है, ठीक है। मतलब संवेदी पेशी अवस्था जीरो से दो साल तक की होती है, और जीरो से दो साल के बच्चे की जो जो विशेषताएं होती हैं वो सारी, जैसे हम जीरो से दो साल का बच्चा होता है उसको हम ऐसे नहीं करते मेरे को ढूंढ, हम चुप जाते हैं, फिर वो देखता है, फिर हंसता है, तो उसके दिमाग में कैप्चर करने लग जाता है उन चीज़ों को। वो पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, यह अवस्था दो से सात साल के बच्चों के लिए होती है। यह क्रिया करने से पहले की अवस्था है। इसमें बच्चा सामने आने वाली चीज़ों को देख पाएगा, समझ पाएगा, लेकिन कोई क्रिया नहीं कर पाएगा। जीववाद, जब बच्चा सजीव और निर्जीव वस्तुओं में अंतर नहीं कर पाता।
अकेंद्रित, जब बच्चा यह सोचना शुरू कर देता है कि जो वह कर रहा है, सोच रहा है, सब ठीक है। अपलटावी, इसमें बच्चा वस्तुओं, संख्याओं, समस्याओं आदि को उल्टना पलटना नहीं सीखता। मुद, मुद्रा संप्रत्यय, दूरी, भार, ऊंचाई आदि की अवधारणाओं की कमी इस अवस्था में होती है। केंद्रीकरण, जब बच्चा किसी वस्तु की सभी विशेषताओं को छोड़कर केवल एक विशेषता पर ध्यान देता है। मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, यह अवस्था सात से ग्यारह साल के बच्चों के बीच में होती है। इस अवस्था में बच्चा सामने रखी हुई चीज़ों को देखकर ही कुछ कर सकता है या उन पर चिंतन करना शुरू कर देता है। इस अवस्था में अपलटावी, जीववाद, मुद्रा, भार आदि अवधारणाओं का गुण आ जाता है। उसके बाद आता है आगमनात्मक, चौथा आ जाता है आगमनात्मक तर्कना। यह भी इस अवस्था में आता है, यानी जब बच्चा उदाहरण के रूप उदाहरण के ऊपर आधारित होकर तर्क करने लगता है। उदाहरण, पेड़ जरूरी है या नहीं, हमारे बच्चे को उत्तर हो जरूरी। पेड़ जरूरी है या नहीं, हमारे लिए बच्चे का उत्तर हो जरूरी, क्योंकि पेड़ हमें ऑक्सीजन देता है। तो इस तरीके से ये जीन पियाजे का था और ये थे। अब आपको खुद को लगा होगा कि कितने महत्वपूर्ण हैं, दोनों समझ में आ गए होंगे, दोनों की जो चार पार्ट्स में जो डिवाइड किया वो भी समझ में आ गया होगा। एज काउंट कर लो बस, और कुछ नहीं करना। एज के अकॉर्डिंग आप सोच लेना थोड़ी थोड़ी चीज़ें दिमाग में और सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। बहुत बहुत धन्यवाद आपको देखने के लिए। Thanks bye प्यारे साथियों। इसी तरीके से रेगुलर क्लासेज आती रहेंगी। आपने पहली वाली क्लास नहीं देखी तो वो भी जरूर देखें। telegram group का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, बुक का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, चाहो तो परचेज कर सकते हो और बैच लेना चाहो तो बैच भी ले सकते हो। Seven eight nine one three five zero four seven zero जो कि मेरे व्हाट्सअप नंबर है, कॉलिंग नंबर है, जिसके थ्रू आप मेरा पेड बैच ले सकते हैं और अपना जेआरएफ क्वालिफाई करने का सपना हंड्रेड परसेंट पूरा कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद मेरे प्यारे लाडलो लाडलियों, थैंक्स देखने के लिए, बाय।